नमस्कार, आज के वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाला हूं। यहां पर एक किसी ने मुझसे एक बहुत ही बढ़िया सवाल पूछा है जिसके ऊपर एक वीडियो बनाना मुझे लगा कि बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर कोई अक्की जी हैं, इन्होंने मुझसे कहा है कि सर आप कहते हैं कि soundbar सुन के ही लेना। बिल्कुल, मैं ये हमेशा कहता हूं। तो हमें ये बताइए कि हम सुने कहाँ साउंड बार्स को? सिर्फ यूट्यूब पे जो लोग साउंड टेस्टिंग करते हैं वही सुन के अंदाज़ा लगाना पड़ता है कि लाइट चली गई है। कहने को तो हम खास हैं, लेकिन खानी पड़ती कई बार हमको भी घास है। लाइट चली गई है और कैमरा बैटरी पे चलता है और एक लाइट मेरी जो है वो बैटरी पे चल रही है, तो इस वजह से यहाँ पर इसकी रोशनी हम तक आ रही है। बहरहाल मैं वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ क्योंकि लाइट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीडियो। सिर्फ यूट्यूब पे जो लोग साउंड टेस्टिंग करते हैं वही सुन के अंदाज़ा लगाना पड़ता है, जबकि डायरेक्ट सुनने में असली साउंड सुनाई देती है। यहाँ पर इन्होंने कुछ शोरूम्स के नाम मेंशन किए हुए हैं कि जितने भी शोरूम हैं वहाँ बहुत कम मॉडल्स सुनने को मिलते हैं और जो हमें चाहिए वो वहाँ नहीं होता। कुछ उपाय बताइए। तो देखिए भैया, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमको जो चीज़ लेनी है और वो साउंड की चीज़ है, फिर वो चाहे आपका एक छोटा ब्लूटूथ स्पीकर ही क्यों ना हो या फिर हम एक बहुत बड़ा home theater सिस्टम ही क्यों ना ले रहे हो, तो भैया हम अपना हार्ड अर्न्ड मनी जो हम बहुत मेहनत से कमाते हैं उसको हम वहां पे इन्वेस्ट कर रहे होते हैं एक अच्छी साउंड को सुनने के लिए। अब कोई भी चीज़ हम जो साउंड की लेते हैं वो हम सुनना चाहते हैं और उससे एक मधुर संगीत हो या कोई भी जो बात कर रहा हो उसके वोकल्स क्लियर सुनाई दें, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। अब हम कोई चीज़ अगर हम खरीदते हैं और उसे हम बिना सुने खरीदते हैं तो क्या होता है कि हमें तो ये पता ही नहीं होता कि वो साउंड की क्वालिटी अच्छी है या बुरी है। तो अब हमको करना क्या है, उपाय क्या है? उपाय ये है कि भैया सबसे पहले तो हमको अपनी रिसर्च कर लेनी है पूरे यूट्यूब पे, जहां से भी इंटरनेट पे पढ़ के जैसे भी आपको रिसर्च करनी है कर लो। उसके बाद आपने देखा कि भाई सब लोग ने बोला कि ये वाली soundbar एक्स और ये वाली वाई, दो soundbar आपको लगी कि यार ये दोनों मेरे बजट के अंदर हैं तो मैं एक्स लूं कि वाई लूं, ऐसे एटलीस्ट दो soundbar आप शॉर्टलिस्ट कर लो। तो मान लीजिए आपका बजट है कि दस हज़ार की soundbar आपको लेनी है, तो आप करो क्या वहां पे, तो आप जाओ ऑनलाइन शॉपिंग एप्लीकेशन पे, वहां पर चेक करो कि वो soundbar जो आपको लेनी है वो दोनों soundbar का रिटर्न पॉलिसी दी गई है कि नहीं, वहां पे उनको रिटर्न करने का ऑप्शन है कि नहीं, या उन्हें एक्सचेंज करने का ऑप्शन है कि नहीं। तो वहां पर क्या होगा, स्पेशली अगर मैं बात करूं अमेजन पे, तो वहां पर एक चीज बड़ी अच्छी है कि अगर आपको कोई चीज पसंद नहीं आती है तो वहां पर आप उसे एक बार एक्सचेंज कर सकते हो और एक्सचेंज करने के बाद सेकेंड टाइम आप उसको रिटर्न कर सकते हो। तो यहां भले ही हमारे दो बार के पैसे फंसेंगे लेकिन रिटर्न हमको मिल जाएगा उसका पैसा वापस। तो एक तो ये तरीका हो सकता है कि भाई चलो दोनों soundbar हमने ऑर्डर करके मंगा ली और उसके बाद हमने सुना और सुनने के बाद जो है कि हमने ये फाइनल कर लिया कि दोनों में से हमको जो बेहतर लगी वो हमने रख ली। आप दो soundbar मंगाना मतलब भाई बजट तो दस ही हज़ार का, आप कह रहे हो कि भैया दो मंगा लो, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं कहता हूं कि आप पहले आपको एक एक्स वाली जो soundbar थी वो मंगा लो, उसको घर पे लो अपने ही मोबाइल फ़ोन से, उसका ऑडियो ट्रैक का एक लेवल रखो, जो भी साउंड का जो भी, जैसा कि मैं कहता हूँ सिक्सटी परसेंट, वहाँ पे आप फिफ्टी परसेंट वॉल्यूम पे अपने मोबाइल फ़ोन पे उसकी साउंड को रिकॉर्ड करके रख लो। फिर जब उसको रिटर्न करने के बाद, लंबा प्रोसेस जरूर है, उसको रिटर्न करने के बाद क्या होगा, दस पंद्रह दिन के बाद आपके पास जब पैसे वापस आए तब आपने वो वाई soundbar खरीद ली, वाई soundbar खरीद ली, अब उसमें भी आपने साउंड की टेस्टिंग करी, रिकॉर्डिंग की, और उसके बाद उन दोनों रिकॉर्डिंग्स को बैक टू बैक एक के बाद एक प्ले करके सुना। तो वहां पर क्या होगा कि आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि पता चल जाएगा कि डिफॉल्ट सेटिंग्स पे बिना कुछ भी बेस ट्रेबल छेड़े हुए आपने जो आवाज पहली एक्स पे सुनी थी और जब आप वाई पे सुन रहे हो, दोनों में से कौन सी बेहतर है। और ये कितना सही है और कितना गलत ये मैं खुद भी नहीं जानता, लेकिन मैं तो यही करता हूं। जितनी बार भी मुझको लगता है कि मुझे कोई साउंड की चीज़ लेनी है तो मैं पहले उसे मंगाता हूं, उसे सुनता हूं, अगर वो अच्छी लगती है तो उसे रख लेता हूं, नहीं लगती है तो मैं उसे या तो पहले तो एक्सचेंज में डालता हूं और सेकंड टाइम उसको रिटर्न में डाल देता हूं। और इस मामले में मैं सिर्फ अमेजन पे भरोसा करता हूं, वहां से मैं सामान जरूर मंगाता हूं। नुकसान यहां पर अमेजन का भी थोड़ा बहुत होता है, जो मैन्युफैक्चरर है जिसने वो ब्रांड soundbar जो बनाई है उसका भी नुकसान होता है कि पूरी पैकेजिंग खुल गई उसकी, अब वो उसको रीपैक करेगा और उसको फिर बेचेगा और ये वो, तो उनके लिए हेडेक बढ़ जाता है। हमको जो करना है वो सबसे इंपॉर्टेंट ये रिव्यू में, जहां पर रिव्यू सेक्शन होता है अमेजन, फ्लिपकार्ट, जो भी आपकी जहां से भी आपने खरीदी हो, वहां पर आप मेंशन करो, या वहां पर जो क्वेश्चन पूछने का ऑप्शन दिया गया रहता है वहां पे क्वेश्चन करो कि भाई हमको ये soundbar सुननी है, हमको अपने घर में सुन के फैसला लेना है, या तो आप इसे शोरूम में अवेलेबल कराओ, और अगर शोरूम में अवेलेबल नहीं करा सकते तो भैया हमको ये रिटर्न की फैसिलिटी हमको चाहिए ही चाहिए। जहां हम आप और हम जैसे हजारों लोग, जो जितने भी लोग आप लोग वीडियो देख रहे हो, सब लोग जब ये चीज़ लिखना चालू करेंगे कि हमको साउंड की कोई भी चीज़ बिना सुने नहीं खरीदनी है, अगर हम इतना सब लिखेंगे, इतनी ज़्यादा लोग लिखेंगे तो वहां पर एक एक्शन लिया जाएगा। हम कंज्यूमर्स को राइट है पूरा का पूरा कि जब हम किसी प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं उसके बारे में उसकी जानकारी हासिल करें। इस तरीके से अगर आप बात करोगे, लिखोगे हर साइट पे जाकर के उनकी जहां पर भी प्रोडक्ट मिल रहा होगा, जैसे कि कोई यूट्यूबर किसी ने, जैसे मैंने कोई वीडियो बनाया किसी प्रोडक्ट का, तो आप नीचे वहां पे लिखो कि भाई ये प्रोडक्ट का मेरे को सुनने का है, मैं कैसे सुनूं। तो क्या होगा, जैसे कि जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, जैसे कि यूट्यूब पे हो चाहे वो किसी और इंस्टाग्राम वगैरह पे, जहां पर भी हो, उन लोगों को प्रोडक्ट्स दिए जाते हैं कि भाई कंपनी ब्रांड देता है कि भाई हमारे प्रोडक्ट को आप बताइए लोगों को कि कैसा आपको लग रहा है, वो लोग अपना अपना ओपिनियन तो दे देते हैं। जब उन तक भी ये बात पहुंचेगी तो अब मान लीजिए कि कोई बहुत ही बड़ा यूट्यूबर है, उसके पास कोई प्रोडक्ट पहुंचा, उसने उसका एक रिव्यू बनाया और आप तक पहुंचा दिया, आपने वो देखा, आपने वहां पर उनसे क्वेश्चन किया, आप जैसे लाखों लोगों ने उनसे ये क्वेश्चन किया कि भाई हमें इसे पर्सनली अपने कानों से सुनना है, आपके वीडियो से नहीं सुनना है, यहाँ से हमें अंदाज़ा नहीं लगाना है, तो इसके लिए हमें कुछ रास्ता दिखाइए। जैसे कि ये भाई साहब ने मुझसे पूछा, तो अभी मेरे पास तो कोई ब्रांड का कुछ आया नहीं, नहीं तो मैं क्या कहता उनको, मैं ये कहता कि भैया ब्रांड यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि उनको अपने कानों से सुनना है, तो इसका कोई रास्ता ऐसा दो कि जिससे कि वो अपने कानों से सुन सकें। तो वो रास्ता क्या होगा, वो ब्रांड अपना बताएगा कि भैया ऐसा कर लो, वैसा कर लो, इस शोरूम में चले जाओ, उस शोरूम में चले जाओ। तो शोरूम में तो कहीं अवेलेबल है नहीं, तो ऑनलाइन आप कुछ ऐसी फैसिलिटी दो कि आप किसी के घर में वो soundbar जाए, वो खरीदने वाला पीस ना हो, वो सिर्फ सुनने के लिए एक पीस हो जहां पर कि वो सुन सकें उस प्रोडक्ट को जो भी आपने बनाया है, और उसके बाद वो अपना अंदाज़ा लगा सकें कि हमको ये लेना है या नहीं लेना है। क्या होगा जब हम लोग इतना सब बोलेंगे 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 तो ये डिमांड में आ जाएगा। जो भी कंज्यूमर है वो डिमांड कर रहा है कि वो बिना सुने नहीं खरीदेगा। तो जो मैन्युफैक्चरर है उसको क्या होगा कि भाई अगर मेरा माल बिकेगा ही नहीं तो मेरे को मेरा बिजनेस ठप हो जाएगा। तो वो उसका रास्ता निकालेगा, कुछ ना कुछ रास्ता निकालेगा, आप तक पहुंचाएगा। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि अगर आप लोगों को इससे बेटर कोई आइडिया पता है तो वो बताइए, जिससे कि आगे आने वाले टाइम में मैं उस पर भी वर्कआउट कर सकूं और जिस लेवल तक हो सकेगा मैं इस पूरी जो चीज़ चल रही है कि हम बिना सुने खरीद रहे हैं चीज़ें, ये पूरा बदल सकूं। भाई कोशिश करने में कोई बुराई नहीं होती है। सिस्टम चेंज होगा कि नहीं होगा ये तो फ्यूचर की बात है, और फ्यूचर तो हमें पता ही नहीं। बेहतर फ्यूचर करने के लिए आज कदम उठाना होता है, और ये कदम आज मैंने उठाया अक्की भाई साहब का मैसेज पढ़ने के बाद। इस तरह के मैसेजेस आप लोग भेजते रहिए, हो सकता है कि आने वाले टाइम में कुछ सुधार हो जाए हमारे सिस्टम में। अक्की जी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझसे पूछा है। अब मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा कि क्या हम अभी फिलहाल कर सकते हैं, आगे क्या होगा वो तो हम आगे ही देखेंगे। तो आगे देखने के लिए आपको मेरे चैनल को करना होगा सब्सक्राइब, तो नीचे जो लाइक का बटन है उसे भी दबा दीजिएगा, और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल मैं आप लोग से आगे लेना चाहता हूं, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।